हमारे इस न्यूज चैनल में आप लोगों का सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं दुनिया भर की तमाम खबरें। मरकज पर दिल्ली पुलिस का चौंकाने वाला खुलासा। देश में इस महामारी से संक्रमित लोगों की संख्या करीब बयालीस हजार के पार पहुंच गई है। भारत में इस महामारी के मामले बढ़ने का एक मुख्य कारण मार्च में हुई तबलीगी जमात के कार्यक्रम को माना जा रहा है, जिससे विदेश से आए हजारों लोग शामिल हुए थे। शुरुआती रिपोर्ट में यहाँ मौजूद लोगों की संख्या तीन हजार के करीब बताई जा रही थी, लेकिन दिल्ली पुलिस की एक ताजा रिपोर्ट से कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। दिल्ली पुलिस के मुताबिक तबलीगी जमात के कार्यक्रम में तीन नहीं बल्कि पंद्रह हजार लोगों ने शिरकत की थी। बता दें कि लॉकडाउन के दौरान देश भर में तबलीगी जमात से संबंध रखने वाली देशी विदेशी जमातियों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन जमात का मुखिया मौलाना साद अभी भी फिरार है। इस बीच दिल्ली पुलिस की जांच रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि तेरह से चौबीस मार्च के बीच निजामुद्दीन के मरकज में करीब पंद्रह हजार से ज्यादा लोग गए थे। दिल्ली पुलिस ने यह खुलासा मोबाइल फोन डेटा के इस्तेमाल और लोकेशन ट्रे, ट्रेसिंग कर इस तारीख के बीच मरकज में एक्टिव मोबाइल नंबरों के आधार पर किया है। दिल्ली पुलिस ने ये जांच रिपोर्ट केंद्र और राज्य सरकार को सौंप दी है। साथ ही दिल्ली पुलिस ने कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग के जरिए ये भी पता लगाया गया है कि मरकज से निकलकर ये लोग किन किन जगहों पर गए, कितने लोगों के संपर्क में आए, उन हजारों लोगों की भी लिस्ट बनाई गई है। हालांकि पता चलते ही उन सभी को सेल्फ क्वारंटाइन में भेज दिया गया था। जितने लोग पॉजिटिव पाए गए थे उनको आइसोलेशन सेंटर में रखा गया था। जांच रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि मरकज से निकले लोगों के द्वारा करीब सत्रह राज्यों हर केंद्र शासित प्रदेशों में इस महामारी के फैलने का लिंक पाया गया है। रिपोर्ट में लिखा गया है कि मौलाना साद ने जमातियों की संख्या और लोकेशन की गलत जानकारी दी थी। जांच रिपोर्ट और इसमें लिखी बातें मौलाना साद के खिलाफ सबूत के तौर पर रखी जाएगी। जांच रिपोर्ट तैयार करने में दिल्ली पुलिस की अलग अलग कई यूनिटें और स्वास्थ्य विभाग की टीमों के साथ मिलकर काम किया था।